ज़िंदगी जब भी रुलाए, ज़िंदगी जब भी रुलाए तो इतना मुस्कुराओ कि दर्द भी शर्माने लगे। निकले न आंसू आँखों से कभी, किस्मत भी मजबूर होकर आपको हंसाने लगे। As we have not to well before the life mourn, but to smile so much to keep away the pain and pangs to be ashamed. Hello my dears, very very welcome of you towards a Charisma Study Zone. Today in this video we are going to study antonyms part 1. जी हाँ, इस वीडियो में हम ANTONYMS या ऑपोजिट वर्ड्स यानी विलोम शब्दों के पार्ट वन का अध्ययन करेंगे। ANTONYMS के ये वर्ड्स एकेडमिक लेवल जैसे CBSE board, UP BOARD व कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए समान रूप से उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं इन्हें। Now let's go and start it. Words first दिया गया है एबहार। एबहार जिसका मतलब घृणा करना होता है। इसका एंटोनिम यानी ऑपोजिट वर्ड्स बनेगा लाइक और लव, यानी इन दोनों में से कोई हम लिख सकते हैं। एबहार यानी घृणा करना, जिसका एंटोनिम लाइक या लव हो सकता है। सेकेंड वर्ड है अबिलिटी। अबिलिटी मीन्स योग्यता होता है। अबिलिटी मीन्स योग्यता। इनएबिलिटी मीन्स अयोग्यता। एबव मीन्स ऊपर होता है। एबव का ऑपोजिट बिलो होगा, बिलो मीन्स नीचे। अब्सेंस मीन्स अनुपस्थिति होता है, अब्सेंस अनुपस्थिति। प्रेजेंस यानी उपस्थिति। एब्जॉर्ड जिसका मतलब असंगत होता है, असंगत। एब्जॉर्ड का एंटोनिम बनेगा रीजनेबल यानी संगत या तार्किक। एक्सेप्ट जिसका मतलब स्वीकारना होता है, इसका एंटोनिम बनेगा reject. Acquit, acquit, acquit means मुक्त करना होता है। अक्विट जिसका मतलब मुक्त करना यानी दोष मुक्त करना होता है, और इसका ऑपोजिट बनेगा कॉन्विक्ट। कॉन्विक्ट मीन्स दोषी ठहराना होता है, दोषी ठहराना। तो अक्विट, अक्विट का कॉन्विक्ट बन जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है एडवांटेज। एडवांटेज मीन्स लाभ होता है, एडवांटेज मीन्स लाभ होता है। तो इसका एंटोनिम डिसएडवांटेज होगा, D I S A D V A N T A G E यानी डिसएडवांटेज। तो एडवांटेज का एंटोनिम डिसएडवांटेज हो जाएगा।
एडवर्सिटी मुसीबत होता है। एडवर्सिटी यानी विपत्ति या मुसीबत। तो एडवर्सिटी का एंटोनिम प्रॉस्पर्टी होगा। प्रॉस्पर्टी जिसका मतलब खुशहाली या संपन्नता होता है। नेक्स्ट वर्ड है alive. A L I V, alive means जीवित। अलाइव का एंटोनिम डेड होगा, मृत। नेक्स्ट वर्ड है एंसेंट। एंसेंट मीन्स प्राचीन होता है। एंसेंट का एंटोनिम मॉडर्न होगा, मॉडर्न मीन्स आधुनिक। नेक्स्ट वर्ड है अवेयर। अवेयर मीन्स परिचित या अवेयर मीन्स जागरूक। तो इसका एंटोनिम होगा अनअवेयर, मतलब अपरिचित। नेक्स्ट वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड दिया गया है असेंड। असेंड मीन्स ऊपर चढ़ना। असेंड का एंटोनिम होगा डिसेंड, यानी नीचे उतरना। असेंड ऊपर चढ़ना, डिसेंड नीचे उतरना। अरेस्ट गिरफ्तार करना और इसका एंटोनिम होगा सेट फ्री, रिहा, रिहा करना। अरेस्ट गिरफ्तार करना, सेट फ्री रिहा करना। एम्पल मीन्स पर्याप्त होता है। एम्पल का मीगर हो जाएगा, मीगर, मीगर मीन्स अल्प या थोड़ा होता है। अट्रैक्ट आकर्षित करना। अट्रैक्ट का एंटोनिम होगा रिपेल। रिपेल मीन्स अनाकर्षित करना। R E P E L repel, जिसका मतलब अनाकर्षित करना। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है अक्नॉलेज। अक्नॉलेज जिसका मतलब स्वीकारना होता है या पहुंच मान लेना। अक्नॉलेज मीन्स स्वीकारना और डिनाई इनकार करना, इसका एंटोनिम होगा। Next word advance. Advance means आगे बढ़ना, इसका एंटोनिम होगा रिट्रीट। रिट्रीट जिसका मतलब पीछे हटना या आश्रय लेना। रिट्रीट मीन्स आश्रय लेना या शरण लेना या पीछे हटना। Next word admit. Next word दिया गया है एडमिट। एडमिट मीन्स स्वीकार करना, इसका एंटोनिम होगा deny. D E N Y deny means इनकार करना। नेक्स्ट वर्ड है एग्री। एग्री मीन्स सहमत होना। एग्री का एंटोनिम डिसएग्री हो जाएगा।
ऑलवेज, ऑलवेज मीन्स हमेशा होता है या सदा। ऑलवेज का एंटोनिम नेवर होगा। अपीयर, अपीयर मीन्स दिखाई पड़ना, इसका एंटोनिम डिसअपियर हो जाएगा। अराइवल, अराइवल मीन्स आगमन, इसका एंटोनिम डिपार्चर हो जाएगा। डिपार्चर जिसका मतलब विदाई होता है या डिपार्चर प्रस्थान होता है। अराइवल मीन्स आगमन, डिपार्चर मीन्स प्रस्थान। अटैक आक्रमण, एंटोनिम होगा डिफेंस यानी सुरक्षा। अटैक मीन्स आक्रमण, डिफेंस मीन्स सुरक्षा। आर्मामेंट, आर्मामेंट मीन्स शस्त्रीकरण, इसका एंटोनिम होगा डिसआर्मामेंट निःशस्त्रीकरण। आर्मामेंट शस्त्रीकरण, डिसआर्मामेंट निःशस्त्रीकरण। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड दिया गया है एक्टिविटी। एक्टिविटी जिसका मतलब सक्रियता होता है। एक्टिविटी सक्रियता, इसका एंटोनिम होगा पैसिविटी निष्क्रियता। पैसिविटी निष्क्रियता। बार्बरिक जिसका मतलब असभ्यतापूर्ण, और इसका एंटोनिम होगा सिविल। सिविल मीन्स सभ्य होता है या सभ्यतापूर्ण हो जाएगा, तो बार्बरिक का सिविल हो जाएगा। ब्लंट, ब्लंट जिसका मतलब भोथरा यानी रूखा। ब्लंट जिसका मतलब भोथरा यानी रूखा, तो ब्लंट का एंटोनिम शार्प हो जाएगा, शार्प यानी तीखा। नेक्स्ट वर्ड है बिगनिंग। बिगनिंग जिसका मतलब प्रारंभ, इसका एंटोनिम इंड हो जाएगा। ब्लेसिंग जिसका मतलब है आशीर्वाद, इसका एंटोनिम कर्स हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है बॉटम। बॉटम मीन्स पेंदी या तला होता है, इसका एंटोनिम टॉप हो जाएगा। ब्राइट मीन्स चमकीला होता है, इसका एंटोनिम डल हो जाएगा। Now the next sentence, buy, B U Y buy, buy means खरीदना, बाई का एंटोनिम सेल। बेनिफिशियल मीन्स लाभदायक होता है, इसका एंटोनिम हार्मफुल हो जाएगा। बेनिफिशियल लाभदायक, हार्मफुल हानिकारक। बिजी यानी व्यस्त। आइडल, आइडल यानी सुस्त या निष्क्रिय। नेक्स्ट वर्ड है बेनिफिट। बेनिफिट मीन्स लाभ होता है, बेनिफिट का लॉस हो जाएगा, लॉस यानी हानि। Now the next, now the next word, नेक्स्ट वर्ड दिए गए हैं बैरन। बैरन मीन्स बंजर होता है, फर्टाइल मीन्स ऊसर होता है। बैरन का फर्टाइल हो जाएगा। ब्यूटीफुल सुंदर, ब्यूटीफुल का अगली हो जाएगा, अगली मीन्स बदसूरत या कुरूप। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है बीटर। बीटर मीन्स तीखा होता है, बीटर का स्वीट होगा, स्वीट मीन्स मीठा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है बेटर, अधिक अच्छा, बेटर का वर्स हो जाएगा, अधिक बुरा। यहाँ दोनों ही वर्ड्स बेटर और वर्स दोनों ही कंपैरेटिव डिग्री के वर्ड दिए गए हैं। बेटर अधिक अच्छा, वर्स अधिक खराब, तो दोनों ही वर्ड या कंपैरेटिव डिग्री में दिए गए हैं। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है बोल्ड। बोल्ड में साहसी होता है, तो बोल्ड का एंटोनिम टिमिड हो जाएगा। ब्रेवरी जिसका मतलब वीरता होता है, तो ब्रेवरी का कावर्डिस हो जाएगा, कावर्डिस यानी कायरता, तो ब्रेवरी का एंटोनिम कावर्डिस कायरता हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है ब्रॉड। ब्रॉड मीन्स चौड़ा होता है, ब्रॉड का नैरो संकीर्ण या पतला। बिलीफ विश्वास, डिसबिलीफ अविश्वास। बोन वरदान, बोन का बेन होगा, बेन मीन्स अभिशाप होता है। ब्लेम दोष लगाना, ब्लेम का प्रेज प्रशंसा करना। बेस यानी नीच, तो बेस का नोबल होगा, नोबल यानी श्रेष्ठ, बेस का नोबल, बेस यानी नीच, नोबल मीन्स श्रेष्ठ। नेक्स्ट वर्ड केयर, केयर यानी परवाह करना, केयर का निगलेक्ट हो जाएगा, निगलेक्ट यानी लापरवाह। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड दिया गया है cheap, C H E A P cheap यानी सस्ता, डियर महंगा, चीप यानी सस्ता, डियर यानी महंगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है क्लीन यानी साफ, इसका डर्टी एंटोनिम होगा डर्टी गंदा। कोल्ड यानी ठंडा, इसका एंटोनिम हम बनाएंगे हॉट, हॉट यानी गर्म। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है कॉमन यानी साधारण, कॉमन का रेयर दुर्लभ, कॉमन जिसका मतलब है साधारण, इसका एंटोनिम हम बनाएंगे रेयर, रेयर मीन्स दुर्लभ या असाधारण।
नेक्स्ट वर्ड दिया गया कंडेम। कंडेम मीन्स तिरस्कार करना। कंडेम यानी तिरस्कार करना। अप्रूव मीन्स होता है स्वीकार करना। तो कंडेम का अप्रूव हो जाएगा, अप्रूव जिसका मतलब है स्वीकार करना। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है कॉन्फिडेंस, विश्वास। कॉन्फिडेंस विश्वास, तो कॉन्फिडेंस का एंटोनिम होगा डिफिडेंस। डिफिडेंस यानी अविश्वास या विश्वास की कमी, तो डिफिडेंस होगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है क्रूड। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है क्रूड, जिसका मतलब है अपरिष्कृत। क्रूड यानी अपरिष्कृत या अशोधित या कच्चा होता है। इसका रिफाइंड हो जाएगा। रिफाइंड मीन्स परिष्कृत या शोधित या पवित्र। रिफाइंड जिसका मतलब है परिष्कृत, शोधित या फिर पवित्र, तो क्रूड का रिफाइंड हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है कंपेयर। कंपेयर में तुलना करना होता है। कंपेयर का कॉन्ट्रास्ट हो जाएगा। कॉन्ट्रास्ट में विरोध करना होता है। नेक्स्ट वर्ड है करेजस। करेजस में साहसी होता है। करेजस का टिमिड होगा। टिमिड में कायर या डरपोक होता है। कन्वर्ज मीन्स होता है मिलना। कन्वर्ज जिसका मतलब मिलना होता है, तो कन्वर्ज का एंटोनिम हम बनाएंगे डाइवर्ज। डाइवर्ज मीन्स होता है बिखर जाना। कन्वर्ज जिसका मतलब मिलना यानी केंद्र पर आकर मिलना, और डाइवर्ज यानी केंद्र से हटना, तो कन्वर्ज का डाइवर्ज हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है कॉशस यानी सावधान, तो इसका एंटोनिम होगा रेकलेस। रेकलेस मीन्स होता है लापरवाह या असावधान। कॉशस सावधान, रेकलेस लापरवाह या असावधान। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है काज। काज यानी कारण, काज का इफेक्ट हो जाएगा प्रभाव। काज यानी कारण, इफेक्ट मीन्स प्रभाव होता है। नेक्स्ट वर्ड चीयरफुल यानी प्रसन्न, सैड दुखित। Now the next word. Next word दिए गए हैं क्लीवर। क्लीवर मीन्स चतुर होता है, तो क्लीवर का स्टूपिड हो जाएगा। क्लीवर जिसका मतलब चतुर।
क्लीवर यानी चतुर, तो इसका एंटोनिम स्टूपिड यानी मूर्ख। नेक्स्ट वर्ड दिए गए हैं कॉमेडी। कॉमेडी यानी सुखांत नाटक। कॉमेडी का ट्रेजिडी दुखांत नाटक। कॉमेडी का एंटोनिम ट्रेजिडी, ट्रेजिडी मीन्स दुखांत नाटक। क्रूअल मीन्स निर्दयी होता है, क्रूअल का काइंड हो जाएगा। कन्फेस यानी कन्फेस स्वीकार करना, कन्फेस स्वीकार करना या अपराध को स्वीकार करना। डिनाई इनकार करना। क्रेडिट उधार, क्रेडिट यानी उधार, कैश नकदी। कंसेंट, नेक्स्ट वर्ड कंसेंट यानी सहमति, तो कंसेंट का डिसेंट असहमति। कंसेंट यानी सहमति, डिसेंट असहमति। Now the next word, next word दिए गए हैं कंकॉर्ड। कंकॉर्ड जिसका मतलब सामंजस्य होता है। Concord C O N C O R D, concord यानी सामंजस्य, तो कंकॉर्ड का डिस्कार्ड हो जाएगा असामंजस्य। कंकॉर्ड सामंजस्य, डिस्कार्ड असामंजस्य। नेक्स्ट वर्ड कॉम्प्लिकेटेड यानी जटिल। कॉम्प्लिकेटेड जटिल, तो इसका एंटोनिम सिंपल हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड क्रिएशन यानी रचना, तो क्रिएशन का डिस्ट्रक्शन विनाश। क्रिएशन यानी रचना, तो क्रिएशन का antonym destruction, D E S T R U C T I O N, destruction यानी विनाश। कावर्डिश कायरता, ब्रेवरी बहादुरी। Now the next sentence, now the next word. Next word दिए गए हैं यहाँ पर क्लोज। क्लोज यानी निकट, क्लोज का एंटोनिम फार हो जाएगा, दूर। कंस्ट्रक्ट जिसका मतलब है निर्माण करना, डिस्ट्रॉय बर्बाद करना। डिस्ट्रक्टिव ध्वंसात्मक या विनाशकारी।
तो डिस्ट्रक्टिव जिसका एंटोनिम होगा कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव यानी रचनात्मक, डिस्ट्रक्टिव विध्वंसात्मक या विनाशकारी। तो इसका एंटोनिम कंस्ट्रक्टिव जिसका मतलब है रचनात्मक। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है डिलीजेंट, परिश्रमी। डिलीजेंट यानी परिश्रमी, इसका एंटोनिम होगा लेजी, लेजी आलसी। नेक्स्ट वर्ड डिजीज, डिजीज यानी बीमारी होता है या रोग, तो डिजीज का हेल्थ स्वास्थ्य। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है ड्राई यानी शुष्क, ड्राई यानी शुष्क, तो ड्राई का वेट हो जाएगा, वेट जिसका मतलब गीला या नम। Now the next word defeat यानी पराजय, डिफीट का विक्टरी हो जाएगा, विजय। Docile, docile means docile, docile जिसका मतलब नम्र होता है, डोसाइल का स्टूबार्न हो जाएगा, डोसाइल यानी नम्र, तो डोसाइल का एंटोनिम स्टूबार्न, स्टूबार्न जिसका मतलब जिद्दी या हठी होता है। डोसाइल का इम्पोलाइट भी हो सकता है friends, impolite, I M P O L I T E, impolite, तो डोसाइल का इम्पोलाइट भी हो सकता है। Now the next word deficit, deficit जिसका मतलब कमी होता है, तो डिफिसिट का सरप्लस, फालतू या अतिरिक्त। डिफिसिट जिसका मतलब कमी है, सरप्लस का मतलब अतिरिक्त या फालतू होता है। Next word dwarf, dwarf means बौना होता है, तो ड्वार्फ का जायंट हो जाएगा, जायंट मीन्स विशाल या बड़ा होता है। Next word debtor, debtor means ऋणी होता है, तो डेटर का एंटोनिम क्रेडिटर हो जाएगा, क्रेडिटर जिसका मतलब देनदार होता है, देनदार, साहूकार या महाजन, तो डेटर का क्रेडिटर हो जाएगा। Now the next word deep, deep means गहरा होता है, डीप का शैलो हो जाएगा, शैलो मीन्स छिछला। डिफेंस यानी रक्षा होता है, डिफेंस रक्षा या सुरक्षा, तो इसका ऑफेंस हो जाएगा, ऑफेंस, ऑफेंस जिसका मतलब आक्रमण होता है, अपराध होता है या फिर गलती। यानी ऑफेंस के तीन अर्थ होते हैं, आक्रमण, अपराध या गलती।
यहाँ डिफेंस जिसका मतलब सुरक्षा है, सुरक्षा, तो इसका एंटोनिम ऑफेंस आक्रमण हो जाएगा। Now the next word deposit. Deposit यानी जमा करना, तो इसका एंटोनिम विड्रॉ निकासी करना, निकालना। डिफ़िकल्ट यानी कठिन, डिफ़िकल्ट का इजी हो जाएगा, आसान। डोमेस्टिक यानी घरेलू, डोमेस्टिक का वाइल्ड हो जाएगा जिसका मतलब जंगली होता है। Now the next word diminish. Diminish जिसका मतलब कम करना या घटना, तो इसका इंक्रीज बढ़ना या वृद्धि होना। डिमिनिश कम करना यानी घटना और इंक्रीज यानी बढ़ना। डेंजर मिस खतरा होता है, डेंजर का सेफ्टी सुरक्षा हो जाएगा। डिजोलेट मिस निर्जन होता है, डिजोलेट का इनहेबिटेड यानी बसा हुआ। डिजोलेट निर्जन, डिजोलेट का इनहेबिटेड, इनहेबिटेड मीन्स बसा हुआ। डिस्ट्रेस दुख, डिस्ट्रेस का कंफर्ट यानी सुख, आराम। नेक्स्ट वर्ड है डिमांड। डिमांड मीन्स मांग होता है, डिमांड का सप्लाई हो जाएगा। Next word dynamic. Dynamic means गतिशील होता है। स्टैटिक इसका बनेगा एंटोनिम, स्टैटिक मीन्स स्थिर होता है, स्टैटिक यानी स्थिर। डेथ यानी मृत्यु, डेथ का लाइफ हो जाएगा, जीवन। डिसेंट जिसका मतलब भद्र होता है, भद्र यानी सज्जन, तो डिसेंट का इनडिसेंट हो जाएगा जिसका मतलब अभद्र या अश्लील या बुरा। नेक्स्ट वर्ड डिफि-, डिफेंडेंट। डिफेंडेंट मीन्स प्रतिवादी होता है, प्रतिवादी, तो इसका एंटोनिम प्लेंटिफ। प्लेंटिफ मीन्स वादी होता है, प्लेंटिफ मीन्स वादी, वादी इसको कहते हैं जो किसी झगड़े या मामले को लेकर कोर्ट में जाता है, प्लेंटिफ वह वादी होता है, और जो उसके विपक्ष में होता है उसे हम प्रतिवादी कहते हैं, इंग्लिश होता है डिफेंडेंट। तो डिफेंडेंट जिसका मतलब प्रतिवादी है और प्लेंटिफ मीन्स वादी होता है। Now the next word dependent. Dependent means आश्रित, इंडिपेंडेंट अनाश्रित यानी स्वतंत्र।
डिपेंडेंट आश्रित, इंडिपेंडेंट अनाश्रित यानी स्वतंत्र। डिस्टेंट दूर का, क्लोज निकट का। डिस्टेंट एंड क्लोज दोनों ही एडजेक्टिव वर्ड हैं। डिस्टेंट यानी दूर का या दूर, क्लोज यानी निकट। Now the next word ebb. Ebb यानी भाटा, तो ईव का एंटोनिम फ्लो हो जाएगा। ईव यानी समुद्री लहर को गिरने की क्रिया। जब समुद्रों में लहर जो आती है और जब वह गिरती है तो उसे हम भाटा बोलते हैं, और समुद्री लहर जब उठती है तो उसे हम ज्वार कहते हैं। तो फ्लो का मतलब ज्वार होता है, फ्लो मिस ज्वार, और ए मिस भाटा होता है। फ्लो मिस ज्वार होता है और ए मिस भाटा होता है। समुद्री लहरों के नीचे उतरने की क्रिया को हम ये बोलते हैं और समुद्री लहरों के ऊपर उठने की क्रिया को हम ज्वार कहते हैं, जिसे इंग्लिश में फ्लो कहते हैं। तो एब का फ्लो हो जाएगा। Now the next word empty. Empty means खाली होता है, एम्पटी यानी खाली, फुल भरा हुआ। इंट्रेंस प्रवेश, एग्जिट निकास। एक्सक्लूड छोड़ना, एक्सक्लूड छोड़ना या एक्सक्लूड बहिष्कृत करना या निकालना होता है। एक्सक्लूड, एक्सक्लूड मीन्स बहिष्कृत करना या छोड़ना। इंक्लूड शामिल करना। एक्स्ट्रावेगेंट, एक्स्ट्रावेगेंट जिसका मतलब है अपव्ययी, एक्स्ट्रावेगेंट यानी अपव्ययी। इसका थ्रिफ्टी हो जाएगा, थ्रिफ्टी मीन्स किफ़ायती होता है। एक्स्ट्रावेगेंट अपव्ययी, थ्रिफ्टी किफ़ायती। एग्जामिनर जिसका मतलब परीक्षक होता है, इसका एंटोनिम एग्जामिनी होगा, एग्जामिनी परीक्षार्थी। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है एंजॉयमेंट मीन्स आनंद होता है, एंजॉयमेंट का सफरिंग यानी कष्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है एक्सपीडाइट। एक्सपीडाइट में शीघ्रता करना, जल्दीबाजी करना। एक्सपीडाइट जिसका मतलब शीघ्रता या जल्दीबाजी करना, तो इसका डिले हो जाएगा, विलंब करना। Now the next word early, E R L Y, early में शीघ्र होता है, लेट यानी विलंब हो जाएगा। इनकरेज प्रोत्साहित करना, इसका डिस्करेज हो जाएगा, हतोत्साहित करना। इविल यानी बुरा होता है, गुड यानी अच्छा हो जाएगा। एक्सटीरियर, एक्सटीरियर मीन्स बाहरी होता है, इंटीरियर मीन्स भीतरी। तो एक्सटीरियर का इंटीरियर हो जाएगा, एक्सटीरियर मीन्स बाहरी, इंटीरियर मीन्स भीतरी। Now the next word extraordinary, extraordinary means असाधारण यानी विचित्र, तो इसका ऑर्डिनरी हो जाएगा। ऑर्डिनरी मीन्स साधारण और एक्स्ट्राऑर्डिनरी असाधारण या विचित्र। अर्न मीन्स कमाना होता है, अर्न का स्पेंड हो जाएगा। इजी आसान, इजी का डिफिकल्ट हो जाएगा। एलिजिबल, एलिजिबल जिसका मतलब उपयुक्त होता है, एलिजिबल यानी उपयुक्त। इनएलिजिबल अनुपयुक्त। फ्रेंड यानी मित्र, फ्रेंड का फो या फोई, फो यानी दुश्मन। Now the next word, next word दिया गया है फ्रेंडशिप, फ्रेंडशिप यानी मित्रता, तो फ्रेंडशिप का एनमिटी दुश्मनी। फेम यानी प्रसिद्धि, फेम का ऑब्स्क्योरिटी, ऑब्स्क्योरिटी यानी अप्रसिद्धि। फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल मीन्स लचीला होता है, फ्लेक्सिबल का रिजिड हो जाएगा, कठोर। फॉरेन यानी विदेशी, नेटिव देशी, फॉरेन विदेशी, नेटिव देशी। फेयर अच्छा, फाउल गंदा या बुरा। फॉल यानी पतन, तो फॉल का राइज उन्नति। Now the next word familiar यानी परिचित, तो फेमिलियर का स्ट्रेंजर हो जाएगा अपरिचित। फास्ट यानी तेज, फास्ट का स्लो हो जाएगा धीमा। फॉर्च्यून यानी सौभाग्य, फॉर्च्यून का मिसफॉर्च्यून मुसीबत या अभाग्य। फॉर्च्यून में सौभाग्य, मिसफॉर्च्यून यानी अभाग्य या मुसीबत। नेक्स्ट वर्ड फ्रेश यानी ताज़ा, फ्रेश का स्टेल हो जाएगा बासी। नेक्स्ट वर्ड दिया गया फ्रेंडली मैत्रीपूर्ण, फ्रेंडली यानी मैत्रीपूर्ण, हॉस्टाइल शत्रुतापूर्ण या मैत्रीपूर्ण। फ्रेंडली मैत्रीपूर्ण, हॉस्टाइल शत्रुतापूर्ण या अमैत्रीपूर्ण।
Now the next word fat. Fat यानी मोटा, थिन पतला। फ्रैंक स्पष्टवादी, रिजर्व्ड यानी गंभीर। फ्रैंक मीन्स स्पष्टवादी होता है, रिजर्व्ड यानी गंभीर होता है। फाइन सुंदर, कोर्स यानी भद्दा, तो फाइन का कोर्स हो जाएगा एंटोनिम। फर्म जिसका मतलब दृढ़ होता है, मजबूत, तो फर्म का फीकल, फीकल मीन्स दुर्बल, कमजोर। Next word failure, failure means असफलता, सक्सेस सफलता। Now the next word faithful, faithful means वफादार, फैथलेस, फैथलेस बेवफा या वफाहीन या निष्ठाहीन। फैथफुल वफादार, फैथलेस बेवफा या निष्ठाहीन। फॉल्सहुड असत्यता, फॉल्सहुड का ट्रूथ सत्यता। फार यानी दूर, नियर पास। नेक्स्ट वर्ड फुलिश यानी मूर्ख, वाइस बुद्धिमान। फ्रीडम स्वतंत्रता, स्लेवरी गुलामी, तो फ्रीडम का स्लेवरी हो जाएगा antonym. Now the next word fact, fact means तथ्य होता है, फैक्ट का फिक्शन हो जाएगा। फैक्ट मीन्स तथ्य, तो फैक्ट का फिक्शन, फिक्शन का मतलब कल्पना, फिक्शन का मतलब कल्पना होता है, फिक्शन का मतलब उपन्यास होता है या फिर कथा साहित्य। तो फैक्ट का, फैक्ट का फिक्शन हो जाएगा, फिक्शन जिसका मतलब कल्पना, उपन्यास या कथा साहित्य। नेक्स्ट वर्ड फुल यानी भरा हुआ, फुल का एम्प्टी हो जाएगा, खाली। गेन यानी लाभ, गेन का लॉस हो जाएगा। गेस्ट जिसका मतलब अतिथि है, गेस्ट का होस्ट मेजबान, होस्ट जिसका मतलब मेजबान होता है यानी अतिथि का स्वागत करने वाला, तो इसे हम होस्ट कहते हैं, मेजबान। ग्रेव यानी गंभीर, ग्रेव का चीयरफुल आनंदित। Now the next word ग्रांड, ग्रांड यानी शानदार, तो ग्रांड का ऑर्डिनरी हो जाएगा, साधारण। गाइड यानी पथ प्रदर्शन करना। मिसगाइड, मिसगाइड यानी कुमार्ग पर ले जाना, बुरे मार्ग पर ले जाना। नेक्स्ट वर्ड जायंट, भीमकाय, भीमकाय यानी विशाल। जायंट का मतलब विशाल या भीमकाय होता है, तो जायंट का ड्वार्फ, बौना या छोटा। नेक्स्ट वर्ड दिया गया जेन्यून, जेन्यून मीन्स वास्तविक, असली। इसका स्पूरियस हो जाएगा, स्पूरियस मीन्स नकली या बनावटी। तो एंटोनिम जेन्यून का antonym spurious. Now the next word guilty, guilty means अपराधी होता है, तो गिल्टी का इनोसेंट हो जाएगा, इनोसेंट जिसका मतलब निर्दोष। नेक्स्ट वर्ड दिया गया है ग्रांट, ग्रांट मीन्स स्वीकार करना होता है, ग्रांट का रिजेक्ट हो जाएगा, अस्वीकार करना। Now the next word grateful, grateful यानी कृतज्ञ, ग्रेटफुल का अनग्रेटफुल हो जाएगा, कृतघ्न। ग्रेटफुल यानी कृतज्ञ, कृतज्ञ उसे कहते हैं जो उपकार को मानता हो, तो इसका अनग्रेटफुल हो जाएगा। अनग्रेटफुल जिसे हम कृतघ्न बोलेंगे, कृतघ्न यानी जो उपकार को न माने। नेक्स्ट वर्ड दिया गया हैप्पीनेस यानी सुख, हैप्पीनेस का मिजरी हो जाएगा यानी कष्ट। नेक्स्ट वर्ड दिया गया हेस्ट यानी शीघ्रता, हेस्ट का डिले विलंब। नेक्स्ट वर्ड है हेवन यानी स्वर्ग, हेवन का हेल यानी नरक। होप आशा होता है, होप मीन्स आशा, तो होप का डिस्पेयर निराशा हो जाएगा। ऑनेस्ट मीन्स ईमानदार होता है, ऑनेस्ट का डिसऑनेस्ट बेईमान। हार्ड यानी कठोर, हार्ड का सॉफ्ट हो जाएगा कोमल, सॉफ्ट मीन्स कोमल होता है। Now the next word heavy, heavy means भारी, तो हेवी का लाइट हो जाएगा हल्का। हाई मीन्स ऊंचा होता है, तो हाई का लो हो जाएगा निम्न या नीचे। नेक्स्ट वर्ड हम्बल दिया गया है, हम्बल, हम्बल मीन्स नम्र होता है, तो हम्बल का प्राउड हो जाएगा, प्राउड मीन्स अभिमानी। नेक्स्ट वर्ड ऑनर, ऑनर यानी सम्मान, ऑनर का डिसऑनर हो जाएगा असम्मान या अनादर। और लास्ट वर्ड यहाँ दिया गया है ह्यूमिलिटी, ह्यूमिलिटी मीन्स नम्रता होता है, तो ह्यूमिलिटी का इंसोलेंस हो जाएगा, इंसोलेंस जिसका मतलब बदतमीजी या ढिठाई होता है, तो ह्यूमिलिटी का इंसोलेंस। तो ये रहे इस वीडियो के एंटोनिम वर्ड्स।
इस वीडियो के ये एंटोनिम वर्ड्स हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में पुनः एंटोनिम के दूसरे पार्ट को हम पढ़ेंगे। Now the.